पेट में दर्द हर कोई को कभी ना कभी होता रहता है और जब भी कोई को पेट में दर्द होता है तो आदमी पूछना चाहता है सर वो दर्द का मीनिंग क्या है। तो आपको एक बहुत सिंपल सा फंडा समझा दूं। पेट का बहुत सारा पार्ट है, एक ऊपर का हिस्सा राइट में, एक मिडिल हिस्सा, एक लोअर हिस्सा, बीच में भी हमारे जो नाभि है उसका बीच का हिस्सा, उसके ऊपर, उसके नीचे, और इधर भी तीन हिस्सा। तो पेट को नौ हिस्से में बांट लो। अब देखो कहाँ क्या क्या है। अगर यहाँ पे दर्द होती है इसका मतलब गॉल ब्लैडर में प्रॉब्लम हो सकती है, लीवर में प्रॉब्लम हो सकता है। अगर यहाँ पे हो रहा है, इसके नीचे कौन है, स्टमक, तो स्टमक का पेन, अल्सर की पेन, पेप्टिक अल्सर का पेन, और इधर हार्ट से भी थोड़ा पेन कभी कभी आ सकता है। इधर है स्प्लीन और इधर हमारे इंटेस्टीन का कुछ पार्ट है, वहाँ पे भी दर्द हो सकता है। अगर बीचों बीच पेन हो रहा है तो ये समझ लीजिए कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन का पेन हो सकता है, गैस्ट्रोएंटराइटिस उसका पेन हो सकता है। अगर राइट में नीचे की तरफ पेन हो रहा है तो समझ लीजिए अपेंडिक्स हो सकता है, सिकम की कोल, कोलोन का कैंसर हो सकता है, और इधर यूट्रस का भी, ओवरी का भी पार्ट है तो ओवरी में कुछ सिस्ट हो उसका भी पेन उधर हो सकता है। इधर नीचे की तरफ अगर पेन हो रहा हो तो ये समझ जाइए आप कॉन्स्टिपेशन, कब्जियत, अल्सरेटिव कोलाइटिस, कोलाइटिस, इसका पेन हो सकता है। और दोनों तरफ अगर बीचों बीच पेन हो रहा है तो किडनी का पेन, पाइलोनेफ्राइटिस का पेन। तो पेन का एरिया कब किससे पता चलेगा, अरे अंदर कौन सा ऑर्गन है। अगर इधर है तो इसके नीचे किडनी है, यहाँ पे है तो स्टमक में, यहाँ पे है तो गॉल ब्लैडर है, यहाँ पे है तो अपेंडिक्स है, इधर सिकम है, कोलोन है। तो ये एरिया वाइज आपको मालूम होना चाहिए अगर पेट का दर्द हो रहा है तो किस वजह से दर्द हो रहा है। हाँ, दर्द होने के बाद क्या करना है वो डिपेंड करता है क्या बीमारी है उसके ऊपर। पर दर्द अगर मरोड़ के हो रहा है तो इसका मतलब स्पैज्म का पेन है, इंटेस्टीन स्क्वीज़ कर रहा है। अगर पेप्टिक अल्सर या उसका परफोरेशन का पेन है तो कंटिन्यूअस बहुत ज़बरदस्त पेन रहेगा। किडनी का पेन भी काफ़ी मरोड़ के भी हो सकता है और कंटिन्यूअस पेन भी हो सकता है। तो पेन कहाँ है, कैसा है, उसके ऊपर डिपेंड करता है आपकी ट्रीटमेंट क्या होगी। तो आप डॉक्टर को ज़रूर मिलिए, पर पहले आपका आइडिया आपके पास क्लियर होनी चाहिए। आज यहीं पे रोकते हैं। मेरा नाम dr. bimal chhajer है, हार्ट का ट्रीटमेंट करते हैं हम लोग बिना बाईपास, बिना एंजियोप्लास्टी। मेरा हॉबी है लोगों को एजुकेट करना और आज इसी के लिए आपके पास ये वीडियो लेके आया हूँ। इसको ज़रूर शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते रहेंगे आपको। Thank you.